नमस्कार दर्शकों, आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। आजकल के समय में गौतम अडानी जी का बड़ा चल रहा है, ठीक है। और मैं ये नहीं बताने वाला हूँ कि मैंने पहले क्यों नहीं बताया, आज मैं बताने वाला हूँ कि उनके साथ आगे क्या होने वाला है। जिस तरह से वो अर्श से फर्श पे आ गए, ग्रहों के क्या कारण था, किस कारण से ऐसा हुआ और आगे क्या-क्या हो सकता है। अब ये ना कहना कि मैंने पहले क्यों नहीं बताया, इसलिए अब मैं जो बता रहा हूं वो उनके साथ होगा, उसे आप देखिएगा। पहले नहीं बताया कि पहले यूट्यूब पे मैं नहीं था, ठीक है। तो अब चलिए उनके कुंडली को देखेंगे और ये जानेंगे आखिर किस कारण से उनके साथ ऐसा दिक्कत हुआ। क्या पता वो दिक्कत आपके साथ भी हो जाए, क्योंकि सबका कुंडली में कुछ ना कुछ तो लगा ही रहता है। तो चलिए शुरू कर। देखिए, पहले इनका 24 जून उन्नीस सौ बासठ का है और पाँच बज के पंद्रह मिनट का समय है इनका, अहमदाबाद का है, ठीक है, सुबह का है। तो सबसे पहले देखिए, सबसे पहले आ, आप सोचिए एक सामान्य परिवार का लड़का ऊंचाई तक पहुंचा। तो सामान्य परिवार का लड़का अगर ऊंचाई तक पहुंच रहा है तो इसके पीछे का मतलब क्या है? कहीं ना कहीं उसके पास ब्रेन तो होगा, वो कुछ अलग सोच तो रखता होगा, तब तो वो इतने सामान्य परिवार से होके उतने आगे तक चला गया, किसी सपोर्ट की आवश्यकता भी नहीं पड़ा। तो वो कौन से ऐसे ग्रह योग हैं जो इंसान के अंदर कुछ अलग देते हैं, कुछ अलग सोचने का टेंडेंसी देते हैं, अलग सोचने का क्षमता देते हैं, तो वो कौन से योग है? देखिए, इनके कुंडली में शनि <clears throat> शनि और शनि नौवें घर में बैठे हुए हैं और शुक्र तीसरे घर में, तो कहीं ना कहीं शनि राहु और शुक्र का योग है, मतलब शनि राहु का योग। और जब भी कुंडली में, किसी के भी कुंडली में शनि और राहु का योग बने तो ऐसे लोग के पास कुछ अलग सोच होता है, मतलब वो कुछ सोचते हैं, कुछ पॉलिटिकल माइंड होता है, कुछ क्रिएटिव आइडिया होती है, कुछ लोगों से हट के समझते हैं, तेज तर्रार माने जाते हैं ऐसे लोग। ऐसे लोग सीआईडी में भी लोगों के मन की बात को जान जाते हैं, क्योंकि इनके अंदर गजब का दिमाग होता है। तो ये शनि और राहु के योग के कारण से इनके पास वो चीज तो आ गया, जिस वजह से ये इतने ऊंचाई तक पहुंचे, दिमाग की वजह से पहुंचे। अब अब उतने योग ऊपर तक पहुंचे, ऊंचाई तो कुछ तो योग बना होगा ना, कोई तो योग रहा होगा ना जिस योग से आ, ये पहुंच गया। देखिए, होने, होने को तो बहुत सारे योग है, ऐसा नहीं कि शनि राहु किसी में नहीं होता है, शनि राहु का योग होता है, लेकिन उसमें बहुत सारी चीज़ों को देखना होता है, जैसे लग्न कैसा है, चंद्रमा कैसा है, दसमांश चार्ट कैसा है, नौमांश, बहुत सारी चीज़ों को एनालाइज करना होता है, कितना पावर है, तो उन सब पे नहीं जाएंगे। अभी दिमाग आ गया, अब अब ये देखना है योग बना के नहीं। देखिए पहला योग तो गज केसरी योग, दसवें घर में ही चंद्र बृहस्पति साथ में गज केसरी योग निर्माण कर दिए। अब जब गज केसरी योग बन गया तो ये पक्का है कि ऐसे लोग नॉर्मल तो रहने वाले नहीं हैं। अब <coughs> योग भी आ गया और दिमाग भी आ गया, तो इस वजह से ये आगे पहुंच गए। बहुत सारी चीजें हैं, सब पे डिटेल में एनालाइज नहीं करूंगा, लेकिन ये कहीं ना कहीं ये एक कारण बनता है। और चंद्रमा भी मजबूत हो गया गज केसरी योग के कारण से, चंद्रमा मजबूत तो हो ही गया। अब जब चंद्र मजबूत है और कहीं ना कहीं शनि राहु का एक अलग योग बना हुआ है। और दूसरा बात जानते हैं क्या है? दूसरा बात ये है कि लग्न के स्वामी शुक्र बने हैं और शुक्र को शनि का साथ है, तो शुक्र भी मजबूत अवस्था में है। तो मतलब लगन मजबूत, चंद्रमा मजबूत और शनि राहु का योग, ये तीनों योग मिला के इनको ऊंचाई तक पहुंचाया। बाकी और भी चीजें हैं वो बाद में कभी हम सोचेंगे। अब आगे क्या होगा देखिए, अब जिस तरह से उतना बड़ा नुकसान, अरब अरब कितने अरबों में का नुकसान हो गया, तीन नंबर से बीस नंबर से वो नीचे और आ ही रहे हैं, तो क्या इनका ये डाउनफॉल बना रहेगा? अभी तक तो मालूम चल गया किस वजह से बने, अब आगे क्या ये फिर से उस नंबर तक पहुंच पाएंगे, तीसरे नंबर या पहले नंबर तक, क्या उसे रिकवरी कर पाएंगे? पहले हम देखते हैं अब समय इनका कैसा है। देखिए अभी इनके साथ समय जो है आ, चल रहा है वो शुक्र का 2014 शुक्र चल रहे हैं और 34 तक रहेंगे, मतलब समय तो बड़ा जबरदस्त है, क्योंकि देखिए लेकिन अभी राहु भी चल रहा है, ठीक है, अभी राहु भी है, ठीक है। अब देखिए लग्न का समय, शुक्र का समय और शुक्र लग्न के ही स्वामी बन रहे हैं, तो इसलिए अभी इनको गिरा पाना मुश्किल रहेगा। इनका समय तो बड़ा मजबूत है और इसी समय के कारण से, लग्न के समय के कारण से ये इस समय इतनी ऊंचाई तक गए। तो समय का पूरा साथ है, समय का पूरा साथ इनको मिल रहा है। पहला बात तो ये हो गया, समय का साथ है। अब क्या ये अब राहु का लेकिन है तो राहु कैसे स्थिति में है? देखिए राहु पे कहीं ना कहीं आ, देखा जाए तो एक राहु और शनि का योग बना हुआ है, शुक्र का प्रभाव है, और अगर देखा जाए तो राहु कहीं ना कहीं सूर्य, बृहस्पति, शनि कई सारे ग्रहों से डी टेन चार्ट में, दशमांश चार्ट में अच्छे पोजीशन पे नहीं बन रहा है। तो मतलब क्या है, मतलब ये है आ, कि ये बहुत बुरे अवस्था में तो नहीं आएँगे, मतलब कि ये टॉप में बने रहेंगे। हो सकता है कि ये टॉप टेन में आ जाए, मतलब ये अपना जलवा कायम रखेंगे टॉप टेन, और ये हमेशा निरंतर प्रयास करेंगे। और आप देखिएगा <clears throat> क्योंकि राहु बहुत बुरे अवस्था में नहीं है, राहु के साथ शुक्र का प्रभाव है और शुक्र लगन के स्वामी हैं, तो अब जो ये पोजीशन गिरा है ये राहु के कारण से गिरा हुआ है, तो इसे रिकवरी करेंगे। ये हो सकता है कि 2025 तक ये पहले या जो तीसरे नंबर पे थे वहां तक ना पहुंच पाए। हाँ, टॉप टेन में आ सकते हैं, समय का सपोर्ट है, मेहनत करेंगे और ये मेहनत भी कर सकते हैं, ऐसा नहीं है, तो कोशिश करके पूरा प्रयास करेंगे तो टॉप में तो बने रहेंगे, लेकिन वो तीसरे नंबर तक आने में अभी उनको समय लगेगा। लेकिन 25 के बाद से ये जरूर हो सकता है कि 25 के बाद से ये हो सकता है कि आने वाले टाइम में नंबर वन तक चले जाए, एशिया के सबसे अमीर बन पाए, वर्ल्ड के मान के चलिए, तो ये हो सकता है, क्योंकि अभी लगन का समय है, दिमाग की कोई कमी नहीं है। और जैसा बता चुका हूं मैं, समय का साथ भी मिल रहा है, जब दिमाग कमी नहीं है, समय के साथ मिल रहा है, तो रोक पाना मुश्किल होता है। ठीक है, भाग्य को अगर देखा जाए तो भाग्य भी शनि का है, और शनि जो है वैसे भी शुक्र के साथ, समझ रहे ना, लगन और नवम का राजयोग, लग्न लग्न और नवम का राजयोग बहुत खतरनाक राजयोग होता है। ठीक है, तो मतलब क्या हुआ, मतलब ये हुआ कि ये अभी थोड़ा 25 तक स्थिति इनका डगमगाएगा, लेकिन पूरी तरह से ये हिलने वाले नहीं हैं, पूरी तरह से नहीं जाएंगे, टॉप में बने रहेंगे। हो सकता है तीसरे नंबर में अभी 2025 तक ना आ पाए, लेकिन उसके बाद आने के प्रबल योग है, उसके बाद ये आ सकते हैं। ठीक है, तो आज के वीडियो में इतना है। वीडियो से लाइक है, सब्सक्राइब और शेयर जरूर। जय हिंद, जय भारत।